नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सभी कहा हमारे चैनल इंडियन एस सार्जे पर देश में विकास को गती प्रदान करने के उद्देश से भारत में विरिहद हाई स्पीड ट्रेंज का जाल बीछ रहा है जिसमें की काशी अर्थाद भारत के प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी के संसदीक शेतर वारानसी की भी मुख्य भूमी का सामने आ रही है आज आप इस वीडियो की माध्यम से जानेंगे नैदिल्ली वारानसी बुलेट ट्रेंड प्रोजेक्ट की वर्तमान परिस्थिती नैदिल्ली वारानसी बुलेट ट्रेंड की क्या है अब नवीन वा अप्रूवड रूट बुलेट ट्रेंड के मार्ग में आने वाले सभी शेहरों वा जीलों की जानकारी बुलेट ट्रेन का अयोध्या से जोडने वाला कैसा होगा रूट वारानसी वा अन्य शहरों में किन गावों से गुजरेगी यहां बुलेट ट्रेन वारानसी से दिल्ली के बीच कितने वा कहां पर बनेंगे नए स्टेशन बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट में होने वाले भूमी अधिकरहन की जानकारी कितने चरलों में होगा नवीन रेल्वे ट्रैक का निर्माल कारे तथा किस प्रकार से बनेंगे बुलेट ट्रेन के नए ट्रैक तो मित्रों यह संपूर्ण जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंततक अवश्य देखें गंगा एक्स्प्रेसवे के पस्षात अब उत्तर प्रदेश में एक और उपलब्धी जुड़ने जा रही है जिसमें कि दिल्ली के सराय काले खान से चल कर प्रदान मंतरी के संसदीक शेतर वरानसी तक के लिए बुलेट ट्रेंड को दोडाने की कारी योजना पर तीवर गती से कारी चल रहा है तथा bullet train के गती में कोई बाधा ना आए इसके लिए bullet train corridor के लिए elevated track का निर्माण किया जाएगा अब यदि bullet train के station की जानकारी दें तो आपको बता दें कि लोगों की सुविधा को देखते हुए bullet train को वरानसी प्रयाग राज रूट पर दोड़ाया जाना है तथा इसमें वरानसी से दिल्ली तक 14 railway station बनाने का प्रस्ताव तयार किया गया है जिसका की हवाई सर्वे भी हेलिकॉप्टर से किया जाच चुका है जिनमें कि दिल्ली में दो नोयडा सेक्टर 148, जेवर एयरपोर्ट, मथुरा, आगरा, इटावा, कन्नोज, लखनौ, राइबरेली, प्रयागराज, संत्रवीदास नगर, वरानसी और आयोध्या सम्मिलित हैं जानकारी के लिए बता दें कि कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस सूची में कानपूर का नाम भी सम्मिलित किया गया है वहीं यदि इन स्टेशनों से गुजरने के लिए ट्रैक के निर्माल के चरलों की जानकारी दें तो आपको बता दें कि बुलेट ट्रैन के ट्रैक बनाने के लिए किसानों की अधिक भूमी ना लेनी पड़े इसलिए इसे एलिवेटिड ट्रैक बनाया जाएगा जो कि भूमी से लगवग 10 मीटर की उचाई पर होगा महत्वपून है कि बुलेट ट्रैन धरातल पर नहीं उतरेगी और इसके लिए पीलेरों का खाका खिचा जाएगा और भूमी से 10 मीटर की उचाई पर पीलेरों की सहायता से ट्रैक को तयार किया जाएगा जिसमें कि पहले चरल में दिल्ली से आगरा तथा दूसरे चरल में आगरा से लखनौ एवं तीसरे चरल में लखनौ से वरानसी तक रिल्वे ट्रैक बनेगा यह रिल्वे ट्रैक आध्हुनिक सुरक्षा और संसाधनों से लैस होंगे इसी के साथ यदि भूमी अधिकरहन वक्षती पूर्ती की जानकारी दें तो आपको बता दें कि इस प्रोजेक्ट के लिए वरानसी से लखनाउं तक तो भूमी अधिकरहन होगा पर आगे संभवतह नहीं क्योंकि लखनाउं से आगरा तक यहाँ लखनाउं आगरा एक्सप्रेसवे और आगरा से नवयडा तक यहाँ यमुना एक्सप्रेसवे के सामनांतर चलेगी जिसमें कि बुलेट ट्रेन के ट्रैक के लिए 17 मीटर चोड़ाई में भूमी अधिकरहन का प्रस्ताव है जिसके लिए क्रिशी भूमी पर वर्तमान समय में सरकिल रेट से 4 गुना और आबादी अथवा शेहरी क्षेतर में 2 गुना शतिपूर्ती नियमा नुसर दिया जाए जिसके के लिए प्रोजेक्ट के अधिकारियों और किसानों के मधिस समन्वे बैठक्स जीलावार चल रही है और कई इस्थानों पर पूर्ण भी हो चुकी है बता दें कि दिल्ली वराण सी बुलेट ट्रेन उत्तर प्रदेश के 22 जीलों तथा दिल्ली के दो जीलों से होकर के गुजरेगी तथा इस हाई स्पीड रेल कोरिडॉर के लिए बनने वाले बुलेट ट्रेन के नए स्टेशनों की जानकारी दें तो आपको बता दें कि आगरा और इटावा ऐसे दो इस्थान होंगे इस मार्ग में जहां पर अलग से नए स्टेशन बनाए जाएंगे एव अब यह रूट लगभग 930 किलो मिटर का होगा जिसमें की लखनों से अयोध्या के लिए एक अलग 130 किलो मिटर लंबा रूट बनेगा जो की अपने आप में विशेश होगा 300 किलो मिटर प्रती घंटे की गती से दोडने वाली हाई स्पीट बुलेट ट्रेन दिल्ली से आयोध्या के बीच 930 किलो मिटर की दूरी को केवल 3-4 घंटे में ही पूर्ण कर लेगी सबसे बड़ी बात है कि अब दिल्ली से वरांसी की बीच लखनों से आयोध्या के लिए भी एक अलग बुलिट ट्रेन की लाइन बिचाई जाएगी अर्थात अब दिल्ली से भगवान राम की नगरी आयोध्या तक पहुँचना अब अत्यन्त सुगम हो जाएगा बता दें कि बुलिट ट्रेन कोरिडॉर निर्माल के लिए फ्रांस की कमपनी EVIS इंडिया को परामर्शी संस्था के रूप में नामीत किया गया है तथा भूमी अधिक रहन के लिए National High Speed Rail Corporation Limited को कारेदाई संस्था के रूप में दायतु सौपा गया है इसके अतरिक्त आपको बता दें कि प्राप्त जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश के जिन जीलों वो शहरों में बुलेट ट्रेन के लिए ट्रैक बिछाया जाएगा वो कुछ इस प्रकार से हैं फिरोजाबाद के सदर तहसील के गाउं जलालपूर से प्रवेश करेगी बुलेट ट्रेन तथा जीले की 28 गाउं से होकर कटफेरी से होते हुए बचेला बचेली से जीले की सीमा से इटावा में प्रवेश कर जाएगी इसकी पश्चात इटावा उस्राहार में बुलेट ट्रेन के लिए ताखा तहसिल क्षित्र में 17 मीटर चोड़ाई में भूमी अधिग्रहित होगी हालांकि ट्रैक इतना लंबा तयार नहीं होगा परन्तु जहां तक भी बनाये गए ट्रैक की छाया जाएगी उतनी जमिन को किसानों से क्रै किया जाएगा न्यू इटावा के नाम से बनने वाले स्टेशन पर आगरा लखनौ एक्स्प्रेस वे के कट चौपूला के पास इसक्षित्र के लोग बुलेट ट्रेन में चड़ उतर सकेंगे वहीं कानपूर में यह ट्रैक बिलहौर में अरौल, मकनपूर, विश्धन, रोगाओ, गिलवट, अमीनाबाद आधी गाओं से होकर के गुजरेगी इसके लिए रोगाओं और गिलवट, अमीनाबाद में थोड़ा बहुत भूमी का अधिक्रहन करने की आवश्यक्ता पड़ सकती है कानपूर की बिठुर की ओर से यह हाई स्पीट का रेलवे ट्रैक उनाओ के पैरियर आएगा और यहां से हसन गंज के रास्ते वाया लखनव जाएगा तथा लखनव में अवद होस्पिटल चुराहे के पास से गुजरेगा इसके पस्चात वरानसी के समीप भधोही जनपत के दो तहसिल ग्यानपूर और और औराई तहसिल क्षेतर के पचपन गाओं और दोसो तिरपन प्लोटों को अधिगरहित करने की कारवाई आरम्भकर दी गई है तथा प्रधान मंत्री के संसदी क्षित्र वरानसी की जानकारी दें तो आपको बता दें कि बनारस में दो तहसीलों राजा तलाब और सदर के 30 गाओं से यह ट्रैक गुजरेगी तथा बनारस में कुल 22 किलोमेटर का कोरिडॉर बनेगा एवं इस कोरिडॉर के लिए केवल साड़े सतर मीटर भूमी की आवशकता होगी तथा आकलन के अनुसार बनारस के 22 गाओं में 100 हेक्टेर भूमी की अधिगरण की आवशकता होगी इसके लिए प्रत्यक गाओं में समीतियां बनाकर किसानों की सहमती से भूमी क्रे की जाएगी महत्वपूर्ण है कि इस वर्ष के अंततक परियोजना पर कार्य आरंब होने की आशा है जबकि रेल्वे ट्रैक के वर्ष 2026 तक पूरा होने की संभावना है जानकारे के लिए बता दें कि NHS RCL अर्थात नेशनल हाई स्पीड ड्रैक का सर्वेक्षन किया जा चुका है तथा इसकी सर्वे रिपोर्ट इसी अप्रेल महा के अंततक आने की संभावना है यही नहीं प्रस्तावित इस्टेशनों पर हर्याली के लिए गार्डेन वपार्क भी बनाये जाएंगे वरानसी का मनवडी स्टेशन भी स्वक्षिता की लिहाज से विश्विस्तरी ववातानु कुलित बनाया जाएगा तथा जीस प्रकार से अहमेदाबद मुंबई हाइस्पीडर कोरिडोर के बीज हर्याली को बढ़ावा देने के लिए पौधे रोपे जा रहे हैं ठीक उसी प्रकार से ने दिल्ली वरानसी कोरिडोर किनारे भी पौधे लगेंगे महत्वपूर्ण है कि वरानसी से अब न दिल्ली दूर होगी न लखनों और ना ही अयोध्या घंटों की ठका देने वाली यात्रा अब मात्र कुछ ही घंटों में पूरी हो सकेगी जो कि यात्रियों के साथ साथ दर्शनार्थियों के लिए भी विशेश होगी मित्रों यदि वीडियो में दी हुई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें एवं वीडियो के विशेश में यदि कोई सुझा हो तो वह भी बताएं इसके अत्रिक्त यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अथवा नए दर्शक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर हमें कृत्तग्य अवश्य करें फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जैहिंद हर हर महा देओ